Hello everyone, daily current affair series में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 5 अगस्त के करंट अफेयर को डिस्कस करने वाले हैं। यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, डूरंड कप का 132वां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो पहले जान लेते हैं डूरंड कप किस खेल से संबंधित है। तो फुटबॉल से संबंधित है डूरंड कप। और इसके डूरंड कप का 132वां संस्करण कहाँ शुरू हुआ? तो कोलकाता में, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 3 अगस्त से 3 सितंबर 2023 तक असम के गुवाहाटी और कोकराझार और मेघालय के शिलांग और पश्चिम बंगाल के कोलकाता में आयोजित किया जाएगा डूरंड कप 2023। और इसका कौन सा संस्करण है? 132वां संस्करण है। और इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है? कोलकाता से इसकी शुरुआत हुई है और 3 अगस्त से 3 सितंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा। और इस बार इसमें 24 टीमें भाग लेंगी और बांग्लादेश और नेपाल दो नई टीमें इसमें शामिल हो रही हैं। डूरंड कप भारत में एक वार्षिक घरेलू फुटबॉल प्रतियोगिता है जिसका सर्वप्रथम आयोजन 1888 में डगशाई हिमाचल प्रदेश में इसका पहली बार आयोजन किया गया था। और इसका आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? तो डूरंड फुटबॉल टूर्नामेंट सोसाइटी यानी DFTS और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन यानी AIFF द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। यह एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है। इसका नाम सर मो-, मोर्टिमर डूरंड के नाम पर रखा गया था, जो अठारह से अठारह तक भारत के विदेश सचिव रहे थे। मोहन बगान और ईस्ट, ईस्ट बंगाल डूरंड कप के इतिहास में सबसे सफल टीमें हैं, जिन्होंने 16-16 बार यह खिताब जीता है। कौन? मोहन बगान और ईस्ट बंगाल ने। फुटबॉल से संबंधित कुछ और कप के बारे में देख लेते हैं। Rovers cup, Santosh trophy, Subroto cup, Durand cup, Ashutosh cup और मर्डका कप फुटबॉल से संबंधित है। आप इसको भी ध्यान रखिए, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है ये। अगला प्रश्न है, सरकार ने विदेशी नागरिकों के लिए किस प्रकार की वीजा की नई श्रेणी शुरू की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयुष वीजा की शुरुआत हुई है। ठीक है, वीजा और पासपोर्ट होता क्या है? पासपोर्ट आपको वो देश देता है जिस देश के आप नागरिक हो। जैसे आप इंडिया के नागरिक हैं तो आपको इंडिया जो है पासपोर्ट प्रदान करेगा, और अगर आप अमेरिका जाना चाहते हैं तो आपको अमेरिका से परमिशन लेनी पड़ेगी, और परमिशन किस रूप में होती है? तो वीजा के रूप में होती है। तो आपको अमेरिका अपने यहाँ आने के लिए वीजा देगा। ठीक है, और ऐसे ही अगर आप अमेरिका का कोई नागरिक भारत में आने वाला है तो भारत उसको वीजा प्रदान करेगा। ठीक है, गृह मंत्रालय ने भारतीय चिकित्सा प्रणालियों के तहत इलाज के लिए विदेशी नागरिकों के लिए आयुष वीजा की नई श्रेणी का निर्माण किया है। और कहा जा रहा है कि इस वीजा की शुरुआत होने से भारत मेडिकल टूरिज्म बहुत तेजी, भारत का मेडिकल टूरिज्म बहुत तेजी से ग्रोथ करेगा। बात हो रही है आयुष की, तो आयुष मंत्रालय की स्थापना कब हुई थी? 2014 में इसकी स्थापना हुई थी। और वर्तमान में आयुष मंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। ठीक है, अगला प्रश्न है, अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप किस राज्य में शुरू किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, असम राज्य में शुरू किया गया है अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने अमृत वृक्ष आंदोल-, आंदोलन वेब पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन शुरू किया। और इसका लक्ष्य क्या है? 7 सितंबर को राज्य भर में 1 करोड़ पौधे लगाना। असम के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत बिस्वा शर्मा। और इसका लक्ष्य क्या है? 7 सितंबर को राज्य भर में 1 करोड़ पौधे लगाना। और उद्देश्य क्या है? राज्य की हरित अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना इसका प्रमुख लक्ष्य है। बात करें असम के बारे में तो असम को राज्य का दर्जा कब मिला था? 26 जनवरी 1950 को। राजधानी क्या इसकी? दिसपुर। मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत बिस्वा शर्मा, बीजेपी से। और राज्यपाल कौन है? गुलाब चंद कटारिया। और राज्यसभा की सीट कितनी है? 7। और लोकसभा की 14 और विधानसभा की यहाँ 126 सीट है। अब राज्यों, कुछ राज्यों की प्रमुख योजनाएं के बारे में बात कर लेते हैं। माँ की रसोई योजना किसने शुरू की है? तो पश्चिम बंगाल ने। लाडली बहन योजना मध्य प्रदेश ने। पर शिक्षालय परियोजना पश्चिम बंगाल ने। जन सेवक योजना कर्नाटक ने। वतन प्रेम योजना गुजरात ने। और सहाय योजना झारखंड राज्य ने शुरू किया है। अम्मा योजना व वात्सल्य योजना सिक्किम ने। चिराग योजना हरियाणा राज्य ने। और अंडा और दूध योजना केरल ने। और नारी को नमन योजना हिमाचल प्रदेश ने शुरू किया। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्मेष और उत्कर्ष का उद्घाटन कहाँ किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भोपाल में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भोपाल में उन्मेष और उत्कर्ष महोत्सव का उद्घाटन किया है। और उन्मेष क्या है? यह अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव है और उत्कर्ष लोक और जनजाति प्रदर्शन कला महोत्सव है। और इसका उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो भोपाल में। किसके द्वारा? द्रौपदी मुर्मू द्वारा। उन्मेष एशिया का सबसे बड़ा साहित्य उत्सव है। इसका आयोजन तीस से तीन से छह अगस्त तक किया जाएगा। और इसका पहला संस्करण 2022 में शिमला में आयोजित किया गया था। और इस, इस बार कौन सा संस्करण है इसका? दूसरा संस्करण है। उन्मेष में 75 से अधिक कार्यक्रमों में लगभग 100 भाषाओं के 575 से अधिक लेखक शामिल हो रहे हैं।
भारत के अतिरिक्त तेरह अन्य देश, देशों के लेखक भी इसमें शामिल हो रहे हैं। और बात करें उत्कर्ष महोत्सव की तो उत्कर्ष उत्सव में देश के 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लगभग 800 कलाकार भाग लेंगे और लोक जनजाति प्रदर्शन कलाओं का प्रदर्शन करेंगे। उत्कर्ष का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? तो संगीत नाटक अकादमी और उन्मेष का आयोजन साहित्य अकादमी ने किया है। इसमें इसमें मध्य प्रदेश का संस्कृत विभाग भी सहयोग कर रहा है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने मैंग्रोव सेल की स्थापना की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल ने मैंग्रोव सेल की घोषणा की है। पश्चिम बंगाल जो भारत के लगभग 40 परसेंट मैंग्रोव वनों का आवास है, ने मैंग्रोव प्रबंधन प्रयासों को सुव्यवस्थित करने के लिए एक समर्पित मैंग्रोव सेल स्थापित करने की योजना का अनावरण किया है। यह मंच मैंग्रोव प्रबंधन में राज्य सरकार के प्रयासों में निरंतरता लाएगा। मैंग्रोव वन होते क्या हैं? ऐसे वृक्ष होते हैं जो खारे पानी या अर्ध खारे पानी में पाए जाते हैं। अक्सर ये तटीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। पश्चिम बंगाल में सुंदरवन विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन क्षेत्र है। इसे यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। सुंदरवन की बात करें तो सुंदरवन डेल्टा का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा सुंदरवन डेल्टा का निर्माण किया जाता है। अगला प्रश्न है, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी एफबीआई की स्पेशल एजेंट कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोहनी सिन्हा। सोहनी सिन्हा एफबीआई की एजेंट बनी है। ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि ये भारतीय मूल की है। ठीक है, सोहनी को अमेरिका में आतंकवाद विरोधी जांच पर अपने काम के लिए जाना जाता है। बात करें एफबीआई की तो एफबीआई संयुक्त राज्य अमेरिका की घरेलू खुफिया और सुरक्षा सेवा और इसकी प्रमुख संघीय कानून प्रबंधन एजेंसी है। जैसे भारत की सीबीआई है, वैसे वहां की एफबीआई है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 जुलाई 1908 में। और इसका मुख्यालय कहाँ है? J Edgar Hoover building, Washington DC में इसका मुख्यालय है। अब हम कुछ नियुक्तियों के बारे में बात कर लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र बाह्य अंतरिक्ष कार्यालय की प्रमुख कौन बनी है? भारतीय मूल की आरती होला मैनी। और BRICS chamber of commerce and industry women vertical का अध्यक्ष किस, किसे नियुक्त किया, किया गया है? तो शबाना नसीम को। किस देश ने पाकिस्तान में पहली महिला दूत के रूप में जेन मैरियट को नियुक्त किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेट की पहली महिला प्रमुख कौन बनी है? परमिंदर चोपड़ा। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने कैबिनेट सचिव राजीव गौबा का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है कैबिनेट सचिव राजीव गौबा का कार्यकाल। केंद्र सरकार ने कैबिनेट सचिव राजीव गौबा का कार्यकाल एक साल के लिए और बढ़ा दिया है। उनका कार्यकाल 30 अगस्त को समाप्त होने वाला था। अब वो अगस्त दो 24 तक इस पद पर बने रहेंगे। राजीव गौबा को मुख्य सचिव के तौर पर यह लगातार तीसरा कार्यकाल विस्तार मिला है। इन्हें 2019 में कैबिनेट सचिव के पद पर लाया गया था। ध्यान रखिए 2019 में बने थे और इनका कार्यकाल 2021 में समाप्त होने वाला था, लेकिन बढ़ाकर 22 कर दिया गया, 22 कर दिया गया था। अब बढ़ाकर कब कब कर दिया है? 2024 तक। तो तीन बार इनका कार्यकाल विस्तार हुआ है। अगला प्रश्न है, ओशन शील्ड 2023 अभ्यास कहाँ हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाल्टिक सागर में ओशन शील्ड 2023 युद्ध अभ्यास हुआ है। रूस ने हाल ही में बाल्टिक सागर में अपना लाइव फायर नौसैनिक अभ्यास शुरू किया, जिससे पड़ोसी यूरोपीय देशों में चिंता पैदा हो गई। यह युद्धाभ्यास नाटो और यूक्रेन को लेकर पहले से ही बढ़े तनाव के बीच हो रहा है। युद्धाभ्यास में रूस के 30 से अधिक युद्धपोतों और लड़ाकू विमानों ने हिस्सा लिया। इसके अलावा 6000 सैनिक भी इसमें शामिल हुए हैं। ये कहाँ हुआ है? तो बाल्टिक सागर में। तो बाल्टिक सागर की बात करें तो बाल्टिक सागर कहाँ है? तो यहाँ पे देखिए मैप में, ये यूरोप का मैप है, तो बाल्टिक सागर यहाँ पे है। तो इसकी सीमा किस किस देश से लगती है? तो फिनलैंड, ये एस्टोनिया, ठीक है, उसके बाद ये लताविया, ये है पोलैंड और ये जर्मनी और डेनमार्क और स्वीडन से इसकी सीमा लगती है। और ध्यान रखिए यहाँ पे रूस है, ठीक है, यहाँ पे एक एरिया रूस का है। तो यह है बाल्टिक सागर, आप इसको भी ध्यान रखिए। अक्सर एग्जाम में पूछा जा, पूछा जाता है ये कि इसकी सीमा किस किस देशों से लगती है, ठीक है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड कॉइन क्रिप्टो प्रोजेक्ट किसने लॉन्च किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ओपन एआई ने world coin crypto project launch किया है। ओपन एआई के सीईओ सैम ऑल्टमैन ने world coin crypto project launch किया। वर्ल्ड कॉइन क्रिप्टो प्रोजेक्ट का प्राथमिक उद्देश्य एक सार्वभौमिक और विकेंद्रित डिजिटल पहचान स्थापित करना, जो गोपनीयता को प्राथमिकता देता है और लोगों को विभिन्न ऑनलाइन सेवाओं और लाभों तक पहुंच प्रदान करता है, ठीक है। बात करें क्रिप्टो की, तो क्रिप्ट यह एक डिजिटल परिसंपत्ति है जो विनिमय के एक माध्यम के रूप में काम करती है। और पहली क्रिप्टो कौन सी है? तो बिटकॉइन, ठीक है। और क्रिप्टो करेंसी की शुरुआत कब हुई थी? 2009 में। किसके द्वारा? सतोशी नाकामोतो ने इसकी शुरुआत की थी। ये कहाँ के हैं? तो ये जापान के, ठीक है। किस देश ने भुगतान के लिए क्रिप्टो करेंसी को मान्यता देने और विनियमित करने का निर्णय लिया है? तो क्यूबा ने। बिटकॉइन को राष्ट्रीय मुद्रा के रूप में अपमान, अपनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो एल सल्वाडोर। भारत में क्रिप्टो करेंसी पर नजर रखने के लिए देश का पहला क्रिप्टो इंडेक्स आईसी फिफ्टीन किसने लॉन्च किया है? तो क्रिप्टो वायर ने, ठीक है।
अगला प्रश्न है, हाउ प्राइम मिनिस्टर डिसाइड नामक एक नई पुस्तक किसने जारी की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नीरजा चौधरी। ठीक है, नीरजा चौधरी इसकी लेखक हैं। ठीक है, यह पुस्तक भारत के प्रधानमंत्रियों की कार्यशैली पर प्रकाश डालती है और छह ऐतिहासिक निर्णयों की जांच करती है। कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकों के बारे में बात कर लेते हैं। The Yoga Sutra for children किस किसके द्वारा लिखी गई है? तो रूपा पाई के द्वारा। कारगिल एक यात्री की जुबानी ऋषिराज। भारत के वित्त मंत्री स्वतंत्रता से आपातकाल उन्नीस सौ सैंतालीस से 1977 एस के भट्टाचार्य ने लिखी है। Made in India 75 years of business and enterprise किसने लिखा है? तो अमिताभ कांत ने। ग्राफिक उपन्यास अजय टू योगी आदित्यनाथ तो शांतनु गुप्ता ने लिखा है। द गोल्डन ईयर्स किसने लिखा है? रस्किन बॉन्ड ने। अगला प्रश्न है, सातवीं हॉकी पुरुष एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चेन्नई में सातवीं हॉकी पुरुष एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन किया जा रहा है। भारत इस बार एशियन हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी का मेजबानी कर रहा है। इस टूर्नामेंट का आयोजन 3 अगस्त से 12 अगस्त तक चेन्नई के एम एमोर में प्रतिष्ठित मेयर राधा कृष्णन स्टेडियम में किया जा रहा है। ध्यान रखिए, भारत पहली बार इस, भारत में इसका पहली बार आयोजन हो रहा है। इसमें भारत के अलावा पाकिस्तान, जापान, चीन, दक्षिण कोरिया और मलेशिया शामिल हैं। तो टोटल छह टीम इसमें शामिल हैं। इसका आयोजन एशियाई हॉकी महासंघ द्वारा 2011 से प्रतिवर्ष किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, आदि पेरुक्कु उत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तमिलनाडु में आदि पेरुक्कु उत्सव मनाया गया है। आदि पेरुक्कु उत्सव तमिल समुदाय के लिए एक शुभ त्यौहार है। यह मुख्य रूप से तमिलनाडु में मनाया जाता है। यह त्यौहार मानसून के प्रति आभार प्रकट करने के लिए मनाया जाता है। अब हम भारत के कुछ त्योहारों के बारे में बात कर लेते हैं। तो सरहुल त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो झारखंड में, पोंगल तमिलनाडु में, गुड़ी पड़वा और खंडोबा महोत्सव महाराष्ट्र में, ट्यूलिप फेस्टिवल जम्मू कश्मीर में, वांचुआ महोत्सव और बिहू महोत्सव तो असम में, हॉर्नबिल महोत्सव नागालैंड में और हेमिस महोत्सव लद्दाख में और सिगमू महोत्सव या गोवा में मनाया जाता है। इसको ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, यह अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। यह है आज का टेस्ट का प्रश्न, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में करके बताइए। ठीक है, ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.